सर्दियाँ ना मुझे इसीलिए ही अच्छी लगती हैं क्योंकि खाने पीने को ना बहुत ही बढ़िया बढ़िया मिल जाता है। मिल क्या जाता है, बनाना पड़ता है, फिर मिलता है। वैसे आज हम बनाने जा रहे हैं मटर का बहुत ही tasty nashta, कचौड़ी, समोसा सब फेल है। इसके आगे आप एक बार ज़रूर बना कर देखिए। चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका आटा लगाते हैं,
जिसके लिए बोल में एक कप हम मैदा ले रहे हैं। इसमें हम मिक्स कर देंगे थोड़ा सा नमक, लगभग एक छोटा चम्मच है, और चार चम्मच मेल्ट किया हुआ घी हम इसमें डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे मोइन लगाना कहा जाता है। जैसे ही आटा और घी यानी मैदा और घी अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसे बांध कर देख लीजिए। अगर ये शेप ले रहा है that means Moin अच्छे से लग गया है। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका हम आटा लगा लेंगे। आटा जो हमें लगाना है वो सेमी सॉफ्ट लगाना है, यानी ना ज़्यादा सख्त लगाना है और ना ही ज़्यादा ये नरम होना चाहिए। आटा लगकर तैयार है, इसे हम ढक देंगे और 30 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। तब तक हम फिलिंग तैयार करते हैं। ब्लेंडिंग जार में यहाँ पर हम ले रहे हैं एक कप मटर, फ्रेश मटर हैं ये, तो हम इसमें इसे डाल देते हैं और इसे हम दरदरा पीसेंगे, यानी मिक्सी को पाँच सेकंड के लिए चलाना है, बंद करना है, फिर पाँच सेकंड चलाना है और बंद करना है। ऐसे हम दो तीन बार करेंगे तो हमें इसका एक दरदरा सा पेस्ट जो है वो मिल जाएगा। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। फिलिंग के लिए यहाँ पैन में हम ले रहे हैं दो से तीन चम्मच तेल। फ्लेम जो है वो लो पर रहेगा। तेल गर्म होने पर एक चम्मच ज़ीरा डालेंगे, चुटकी भर हींग डाल देंगे, एक चम्मच कसूरी मेथी, दो बड़े चम्मच हम यहाँ पर बेसन के ले रहे हैं, एक इंच अदरक को हमने कूट कर लिया है, दो हरी मिर्चें जो हैं वो हमने काट ली हैं। अब इन्हें लो फ्लेम पर हम लगातार इसी तरीके से चलाते रहेंगे। हमें इसे तब तक चलाना है जब तक बेसन का हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए और बेसन में से बढ़िया सी खुशबू ना आ जाए। ये पूरा प्रोसेस हमें लो फ्लेम पर ही करना है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। जैसे ही बेसन भुन जाएगा हम इसमें डाल देंगे हरे मटर का पेस्ट जो हमने पहले ही बनाकर रखा हुआ है। दोबारा हम इसे लगातार चलाएंगे तब तक जब तक मटर के पेस्ट में से जो मॉइस्चर है वो ख़त्म नहीं हो जाता और ये जो फिलिंग है वो थोड़ी सी ड्राई नहीं हो जाती। जैसे ही मटर में से मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा हम इसमें मसाले डालेंगे। तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर है, एक चम्मच लाल मिर्ची, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, नमक और एक से डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर डालकर एक से दो मिनट के लिए हम इस मसाले को और अच्छे से पका लेंगे। मसालों में कमी मत रखिएगा, फिलिंग जो है वो चटपटी बनेगी, तभी मज़ा आएगा इसे खाने का। तो देखिए फिलिंग हमारी तैयार है। थोड़ी सी धनिया पत्ती डालकर हम इसे मिक्स करेंगे, साइड में रख देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडी हो जाए। अब फिलिंग जब तक ठंडी हो रही है तब तक हम एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए चार बड़े चम्मच हम यहाँ पर कॉर्नफ्लावर के ले रहे हैं और छः बड़े चम्मच हमने यहाँ पर पिघला हुआ घी ले लिया है। दोनों को अच्छे से मिक्स करके इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बनाएंगे। ये पेस्ट हमारी मदद करेगा लेयर्स को बढ़िया क्रिस्पी बनाने में। तो पेस्ट को हम साइड में रख देते हैं। 30 मिनट हो चुके हैं, आटा भी चेक कर लेते हैं। आटे को एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मसल कर हम इस तरीके से लंबा कर देंगे, एक बढ़िया सा इसका रोल तैयार कर देंगे। अब इस रोल को हम सेवन पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि हम इसकी सेवन लेयर्स बना रहे हैं तो हम इसे सेवन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। आप इसकी आठ लेयर, छः लेयर या पाँच लेयर भी बना सकते हैं। तो इन्हें अब हम साइड में रख देते हैं और ये जो एक है उसे मैं आपको बेल कर एक बार दिखा देती हूँ। तो एकदम गोल कर देंगे हम इसे, जैसे रोटी या पराठे के लिए करते हैं। इसे सूखे मैदे में इस तरीके से कोट कर लेंगे और इसे एकदम हम पतला बेल लेंगे। सारी जो सात रोटियां हैं वो हमें इसी तरीके से बेल कर तैयार करनी है। इसे इतना पतला करना है कि पीछे अगर आप ऐसे अपना हाथ करें तो आपकी उंगलियां या आपका हाथ जो है वो नज़र आना चाहिए। अब इस रोटी के ऊपर हम लगा देंगे वही पेस्ट कॉर्नफ्लावर और घी का जो हमने बना कर रखा था। थोड़ा थोड़ा सा जो पेस्ट है वो पूरी रोटी पर हम इसी तरीके से फैला देंगे। ये रही दूसरी रोटी, हमने सारी रोटियां पहले ही बेल ली है। थोड़ा सा पेस्ट हम दोबारा से कॉर्नफ्लावर और घी का इसके ऊपर लगा देंगे। इसी तरीके से हम सारी रोटियां एक के ऊपर एक रख कर और घी और कॉर्नफ्लावर का पेस्ट उसके ऊपर लगा देंगे। ये रही सातवीं रोटी और सातवीं रोटी पर पेस्ट लगाने के बाद हम इसे इस तरीके से एकदम टाइट बांध देंगे। टाइट इसका ऐसे रोल हम बनाकर तैयार कर देंगे। एक बार और हम इसे ऐसे कर देते हैं ताकि अच्छा सा एक रोल बनकर तैयार हो जाए। अब इस रोल को हम इस तरीके से काट लेंगे। थोड़ी थोड़ी सी दूरी पर हमें इसे इस तरीके से काटते रहना है। मैं आपको लेयर्स भी दिखा देती हूँ। ये देखिए बढ़िया सी इसकी लेयर्स बनकर तैयार हुई हैं। तो इसी तरीके से हम काट लेते हैं। एक रोल से कम से कम पाँच से छः Pattice जो है वो बनकर तैयार होती हैं। तो देखिए इसे इस तरीके से खड़ा कर देंगे और ऐसे प्रेस कर देंगे तो इससे ये ऐसे राउंड शेप में आ जाएगा। सबको हमें इसी तरीके से करना है। सबको साइड में रख देते हैं और एक मैं आपको ऐसे बेल कर दिखा देती हूँ, क्योंकि हम इसे ट्रायंगुलर शेप दे रहे हैं। तो ऐसे गोल बेलने के बाद हम साइड्स को थोड़ा इस तरीके से काट कर इसे स्क्वायर शेप दे देंगे, बराबर कर देंगे। देखिए इसी तरीके से हमें करना है और ये जो साइड्स हमने काट कर निकाले हैं इसको आप डायरेक्टली फ्राई करके इनके नमक पारे बना सकते हैं। बीच में एक से डेढ़ चम्मच हम फिलिंग डालेंगे, साइड्स को थोड़ा खाली छोड़ देंगे। साइड्स पर हम पानी लगाएंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और उसके बाद इसे इस तरीके से फोल्ड करके एक ट्रायंगल शेप हम दे देंगे। जैसे Pattice का शेप होता है बेसिकली हम इसे वैसा ही शेप दे रहे हैं। साइड्स को अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि ये बढ़िया से चिपक जाए और जब हम इन्हें फ्राई करें तो वो खुले ना।
आप चाहें तो फोक से भी इस तरीके से प्रेस कर सकते हैं, अच्छे से चिपक भी जाएगा और एक बढ़िया सा डिज़ाइन भी आ जाएगा। तो ये शेप हमने दे दिया है, बाकियों का भी शेप हमने इसी तरीके से दिया है और अब हम इन्हें डीप फ्राई करेंगे। फ्लेम जो है वो मीडियम पर रहेगा और जो तेल है वो भी मीडियम गर्म रहेगा। थोड़ी देर के लिए हम इन्हें टच भी नहीं करेंगे। जब ये अपने आप ऊपर आने लग जाएंगी, इनकी लेयर्स खुलने लग जाएंगी, उसके बाद हम इन्हें पलट पलट कर हर तरफ से एकदम गोल्डन कर देंगे। बढ़िया सा ये क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाएगा। तो जैसे ही आपको ऐसा गोल्डन सा कलर मिल जाए, आप इन्हें बाहर निकाल दीजिए। तो ये बढ़िया सी बनकर तैयार है। थोड़े पास से आपको इनकी लेयर्स भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बढ़िया सी इसकी लेयर्स बनकर तैयार हो चुकी हैं। कैसी लगी है आपको रेसिपी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।